हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, फिर से एक नया वीडियो में आप सभी का स्वागत है roshnifamilyvlogs चैनल में। तो अभी शाम का टाइम है, शाम के टाइम मैं नहाई थी, दिन भर मैं नहा नहीं पाई और अभी शाम के टाइम नहाई हूँ। उसके बाद मैं कपड़े धो रही थी। तो आज की ब्लॉग शुरू हो रही है कपड़े धोने के साथ। तो अभी शाम हो रही है, सर्दी का टाइम तो थोड़ा कम हो गया है, वैसे गर्मी का दिन आने लगा है तो उतना ठंडा तो नहीं लग रहा था नहाने के बाद। लेकिन ये कपड़े धो रही हूँ ना, तो बाल को हम थोड़ा सूती कपड़े से लपेट लिए हैं। तो चलिए पूरे कपड़े धो लेते हैं, उसके बाद हम इसको बाहर फैला देंगे। आज कपड़ा उपड़ा कुछ नहीं धोए, लेकिन भी फुर्सत नहीं मिला। आज हम हमारे होटल के पीछे तरफ जो झाड़ी है ना, वो साफ़ कर रहे थे, तो उसी में टाइम बहुत ज़्यादा लग गया था और वीडियो भी नहीं बनाए हैं, पर वहीं पर साफ़ कर रहे थे तो इसलिए टाइम नहीं मिला नहाने के लिए। और अभी शाम के टाइम में सारे काम निपटाने के बाद मैं नहाई हूँ। तो शाम के भी होते हैं काम होटल वगैरह। अभी झाड़ू उड़ू कुछ नहीं हुआ है, होटल के काम सभी तो हो गए थे, लेकिन झाड़ू भी नहीं की हूँ। अगर मैं थोड़ा लेट में नहाती तो ठंडा लगने लगता, इसलिए मैं पहले सोची कि नहा ही लेती हूँ, उसके बाद झाड़ू उड़ू होगी आराम से। तो कपड़े भी धो लिए हैं, उसके बाद हम फैला देते हैं इधर सूखने के लिए। आज कपड़े नहीं धोए थे क्योंकि बहुत सारे कपड़े कल हम धोए हुए थे, वो सूखा नहीं था तो फिर नहीं धोए थे। फिर आज सभी कपड़े सूख गए हैं, सभी को उठा करके रख दिए और उसके बाद अभी नहाए हैं तो वही कपड़े मैं डाल रही हूँ। और रोहिणी रोशनी स्कूल से आ गए थे इस टाइम, क्योंकि शाम के टाइम है तो बच्चे तो आ ही जाते हैं तीन बजे। चलिए घर चलते हैं। अभी झाड़ू भी लगाना है, पूरे घर आंगन की साफ़ सफाई नहीं हुई है दोपहर की, क्योंकि मैं आज नहा ही लूँगी उसके बाद ही काम करूँगी, सोच के मैं नहीं झाड़ू उड़ू लगाई। तो बाल को थोड़ा पोंछ लेते हैं सूती कपड़े से तो अच्छा रहेगा, पानी थोड़ा निकल जाएगा। और शाम के टाइम में तो सर्दी जुकाम की भी डर रहती है, लेकिन हम अभी जल्दी से पोंछ लेंगे, फिर बाल को तौलिया लपेट लेंगे और काम करेंगे। तो चलिए झाड़ू लगाते हैं। पत्ते बहुत ज़्यादा गिर गए हैं। सुबह के टाइम में कितनों भी झाड़ू लगाओ, लेकिन दोपहर में भी झाड़ू लगाना पड़ता ही है। दिन भर में कई बार झाड़ू लगती है, फिर भी बहुत सारे पत्ते जमा हो जाते हैं। अभी पतझड़ के टाइम है तो इसलिए बहुत ज़्यादा कचरा हो जाता है। बस यहाँ पर बच्चे खेलते हैं ना, उसके वजह से और भी ज़्यादा कचरा होता है। और उधर पेड़ तरफ तो बस पत्ते ही रहते हैं और इधर उधर तो बच्चे लोग अपना खिलौना, प्लास्टिक क्या क्या ये लोग लेकर के आते रहते हैं, तो बहुत सारे कचड़े भी हो जाते हैं पूरे घर में। तो सभी को झाड़ू लगाएंगे सभी तरफ और यहाँ पर जमा करेंगे और अभी हम यहाँ पर जमा करके फिर फेंक देंगे। तो चलिए पूरा झाड़ू लगा लेते हैं और उधर भी झाड़ू लगानी है। घर बर्तन उर्तन तो सभी हो गया था, क्योंकि चांदनी आती है फिर धो देती है, तो बर्तन हो गया था। बस झाड़ू लगाना है, शाम की खाना फिर बनाना है। और अभी मैं सभी काम करके ही नहाती, लेकिन थोड़ा लेट हो जाता है ना, तो फिर ठंडा जैसा लगता है, तो इसलिए हम सोचे पहले नहा ले, उसके बाद आराम से अपना घर के काम करते रहेंगे। तो देखिए कितने सारे पत्ते दिख रहे हैं, यहाँ पर सिर्फ पत्ते हैं। और ये बच्चे लोग साड़ी वगैरह कुछ अपने खिलौना के जो होते हैं ना वो सब था, तो सभी झाड़ू करके हम यहाँ पर जमा करेंगे, फिर अभी हम फेंक देंगे। और चूल्हा की लिपाई भी करनी थी, लेकिन अब शाम हो गई तो नहीं करेंगे, अब सुबह ही होगा वो सब काम। तो यहाँ पर मैं आई थी सभी को कचरा उचरा साफ़ करने के बाद शाम की खाना बनाएंगे, तो खाना मैं चढ़ा दी हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर mater लेकर आए थे, आज रोहन के पापा गए हुए थे बाज़ार, तो mater लेके आए हैं ताज़ा ताज़ा। तो आज इसी की सब्ज़ी बनेगी, mater टमाटर ये सब कोई। तो यहाँ पर हम mater छील रहे हैं और सभी mater को छील लेंगे। सभी नहीं, दो केजी लाए हैं, तो कच्चा बहुत खाते हैं हमारे घर पर, तो थोड़ा कच्चा भी खाते हैं सभी कोई, और आधा को हम सब्जी भी बनाएंगे। तो छील लिए हैं जितना हमारे सब्जी में यूज होने वाला है। उसके बाद देखिए हम किचन पर आए थे, तो यहाँ सभी मिर्चा वगैरह सभी पीस लिए थे और यहाँ पर खाना चढ़ाए हैं। अभी लाइट चली गई थी दोस्तों, तो अच्छा से रेसिपी भी नहीं दिखा पाए। और हम मसाला भूंज रहे थे, देखिए सभी मसाले डाल करके उसके बाद हम mater डालेंगे और इसको अच्छे से भूंजने के बाद थोड़ा पानी डाल देंगे। बस हमारा सब्जी बन के तैयार हो जाएगी। सभी को खाना उना देंगे। अभी रोहिणी रोशनी को जल्दी खिलाएंगे, क्योंकि ये लोगों को खाना खा, खाना खाने के बाद दवा भी खाना है। तो रोहिणी खा ली थी, रोशनी खा रही है खाना, और रोहिणी जल्दी सो जाती है, इसलिए हम इसको दवा खिला देते हैं, फिर ये आराम से सो जाएगी और बाद में रोशनी खाएगी। इसका खांसी है, सर्दी जुकाम हुआ था, फिर खांसी भी हुआ था, तो इसके लिए हम खांसी वाला दवा मंगवाए थे।
तो वो दवा वो खाती है और ये इसका भी बुखार, सर्दी, जुकाम की प्रॉब्लम है तो फिर इसको भी खिला देते हैं। और ये देखिए रात के टाइम में इसको हम जल्दी खिलाए थे, उसके बाद ये सो रही है। तो लाइट नहीं है, उसकी वजह से अंधेरा लग रहा है। इसको हम अभी सुला देंगे, फिर ढक उक देंगे, फिर ये सो जाएगी, फिर हम आराम से खाना वाना खाते हैं। और ये है सुबह के टाइम, सुबह की सारे हो गई थी झाड़ू वूड़ू बर्तन सभी। उसके बाद हम सब्जी कट करने के लिए लेने आए हैं बैठी, जो हम कट करते हैं। तो यहाँ पर हम बनाएंगे पालक की भुजिया, रोहन के पापा लेके आए थे बाज़ार से। तो यहाँ पर mater, aalu और पालक तीनों को मिक्स करके बनाएंगे सब्जी और रोटी बना देंगे। रोहन के पापा बोल रहे थे कि पराठा बना देना, और रोटी भी बनेगी और खाना भी। आजकल दो तीन दिनों से हमारे यहाँ रोटी भी बनने लगा है, क्योंकि सभी पसंद करते हैं खाने के लिए। तो यहाँ पर हम पालक ले लिए हैं, हरे हरे कितने सुंदर लग रहे थे और ढेर सारे हैं। तो हम सभी को बनाएंगे, क्योंकि सुबह के टाइम में थोड़ा ज़्यादा खाते हैं हम, दो तीन बार खा लेते हैं बच्चे लोग, फिर हम लोग भी खाते हैं दो बार, तो इसलिए ज़्यादा बनाते हैं सुबह के टाइम में सब्जी। और यहाँ पर ये लोग तैयार हो रहे हैं स्कूल जाने के लिए, तो बाल कंघी कर रही है प्रीति और चांदनी भी तैयार हो रही थी। और मैं यहाँ पर सब्जी कट कर रही हूँ। रोहन खाना खा रहा था मेरा जगह पास में बैठ के, वो खाना खाया। दाल हम बनाए थे, दाल से खा लिया था, क्योंकि दाल से वो बहुत अच्छा खाता है, तो उसको हम पहले दे दिए थे, वो खा लिया। फिर घूमरा देखिए गिराया है, उसको अभी हम साफ करेंगे जब हम बनाएंगे सब्जी उसके बाद। और फ्रेंड्स पूछ रहे थे कि रोहिणी की तबीयत कैसा है, तो रोहिणी की तबीयत अभी सही है, दवा खरीदे थे तो अच्छा हो गई। और यहाँ पर देखिए ये लोग बना रहे हैं बाल स्कूल जाने के लिए, तो ये डिजाइन वाला बाल कंघी कर रही है। ये लोगों को ना बहुत शौक होती है इस तरह के बाल बनाना, और बहुत डिजाइन भी आता है ये लोगों को, अच्छी अच्छी डिजाइनें बनाती है बाल की। और चांदनी भी तैयार हो गई है, सभी कोई अभी जाएंगे स्कूल। और यहाँ पर हमारी सब्जी देखिए, पालक, aalu mater, टमाटर सभी मिक्स सब्जी बनी है। और बस यहाँ का पानी है ना, उसको सोखना बाकी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी निकलती है। और यहाँ पर दाल भी बन के तैयार है और खाना सब्जी सब बन गया है। रोटी भी बना दिए थे, ये सिंपल सा रोटी भी बनाए थे, फिर पराठा भी। और कुछ ही देर में देखिए मेरी सासू माँ आई थी, तो बैठी हुई हैं, उनको मैं चाय पानी दी। उसके बाद ये हम aalu छीलने लगे थे, तो ये भी बोली कि हम भी हेल्प करते हैं, ये भी जानते हैं कि होटल में कितने काम होते हैं, तो ये भी लग गए थे। आते ही काम पर लगा दिए मेरे सासू माँ को। यह है मेरी बड़ी सासू माँ, अपनी सासू माँ तो नहीं है, लेकिन यही है हमारा, हमारे ख़ानदान में सबसे पुराना पुरखा वाली एक है ना, तो यही है, तो यही आती है सबों को देखने ताकने। यहाँ पर बहुत सारे हैं परिवार, तो फिर सभी से मिलने आ जाती है। चलने भी नहीं पाते हैं फिर भी आ जाते हैं। तो हम इनको मना कर रहे थे कि बैठ जाइए आप आराम से, लेकिन ये बोल रहे हैं कि नहीं, थोड़ा हेल्प कर देते हैं, क्योंकि ये लोग का सोचना कुछ अलग होता है। बहुत ज़्यादा मानती है हमें, मतलब सभी परिवार को ये अच्छे से देखते हैं। और यहाँ पर मैं आलू छीलने के बाद आलू की मसाला तैयार करने आई हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर फ़ोरन वगैरह सभी दे दिए थे, फिर उसके बाद हम आलू डाल दिए हैं, नमक डालेंगे और उसके बाद पूरा मिला देंगे, मिक्स करके इसको थासेंगे एक बर्तन से। और उनके पापा वहाँ पर बेल रहे हैं, तो उनके बेलने तक हम मसाला तैयार करेंगे और उनके लिए पहुँचा देंगे। वो आराम से अपना काम करते रहेंगे और मैं इधर अपना घर की साफ़ सफाई में लगी रहूँगी।